तो चलो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें क्या कहते हैं। अगर आप इसमें देखोगे, इस वाले प्रॉब्लम को सॉल्व करोगे तो यहाँ पर स्पीड we वन है और यहाँ पर स्पीड we टू है और यहाँ पर स्पीड we थ्री है। तो भाई यहाँ कुछ टाइम भी तो लगा होगा ए से बी तक जाने में, ए से बी तक जाने में ये डिस्टेंस अगर एक्स है तो ये भी तो एक्स है, तो ए भी तो एक्स है, तीनों इक्वल डिस्टेंस है। लेकिन यहाँ से टाइम टी वन लगा होगा, बी से सी पर जाने में टाइम टी टू लगा होगा, सी से डी पर टाइम जाने में टी थ्री लगा होगा। तो एवरेज स्पीड निकालना है। तो एवरेज स्पीड क्या होता है यार? एवरेज स्पीड होता है total distance upon total time. Total distance x plus x और टोटल टाइम ए से बी तक टी वन प्लस बी से सी तक टी टू प्लस सी से डी तक टी थ्री, बस ख़त्म कहानी। तो यह आ जाएगा थ्री एक्स और यहाँ से time, time equal to distance upon speed. तो speed V one plus x upon speed V two plus distance same है एक्स अपान वी थ्री। तो फाइनली जब इसको सॉल्व करोगे तो यह आ जाएगा three times V one V two V three और यहाँ से अगर आप देखोगे तो यह आ जाएगा V one V two plus V two V three plus V three V one ये। तो this is the final solution of this problem. तो three times V one V two V three मतलब अपना थर्ड ऑप्शन मैच कर जाता है। Thanks for watching this video, bye bye, take care.